मैं आ गई हूँ आप लोग के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे tips and tricks लेके। फ्रेंड्स, काम तो हम रोज़ करते हैं, लेकिन हम सोचते हैं काम करते करते कुछ जल्दी करने के लिए कुछ tips और ट्रिक्स अपनाकर अपने रोज़ के काम को हम थोड़ा आसान बना लें। तो कुछ ऐसे ही tips मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ जो आपके रोज़ के काम को बहुत ही आसान बना देगा। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, तो इसलिए स्किप मत करिएगा। तो hello friends, welcome back to my channel Didi ye kaise karu में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको प्याज काटने के कुछ अलग-अलग तरीके बताऊंगी जिससे आपको प्याज को काटने में ना बहुत ही आसानी हो जाएगी। प्याज के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो डाला हुआ है, आप मेरे चैनल पर जाके प्लीज़ ज़रूर से देखिएगा। बहुत अच्छे अच्छे तरीके मैंने बताए हुए हैं, उसी में से कुछ नए तरीके मैंने इसमें इंक्लूड किए हुए हैं। तो फ्रेंड्स, पहले हम देख लेते हैं। देखिए, प्याज तो काटना बहुत दिक्कत होता है और बिना प्याज की सब्ज़ी हमारी बनती नहीं है। तो कुछ इस तरीके से जब हमें छोटा-छोटा प्याज काटना होता है ना, तो कुछ इस तरीके से हम प्याज को काटते हैं, जिससे क्या होता है ना कि काटना तो पड़ता ही है, लेकिन हमारा आँख जो है ना आंसुओं से भर जाता है, जो बहुत ही दिक्कत होती है। हम प्याज को ना सही तरीके से काट नहीं पाते क्योंकि आ, पानी भरने से ना हमारा आँख में जलन हो जाता है और हम ठीक से देख भी नहीं पाते हैं, लेकिन काटना तो होता ही है। तो इसका ऑलरेडी मैंने ना एक ट्रिक शेयर किया हुआ है जिससे आप किलो किलो प्याज मिनटों में काट सकते हैं। और आपको इस तरीके से ना छोटा-छोटा बारीक काटना है ना, तो बारीक काटने में भी हमें बहुत दिक्कत होती है। तो आपको क्या करना है, प्याज लेना है। एक तरीका तो हम लोग इस तरीके से काटते हैं जैसे मैंने पहले बताया। दूसरा तरीका आपको क्या करना है, इस तरीके से ना प्याज को छील लेना है, ठीक है। नीचे कहीं से काट लेना है, नहीं कि ऊपर की तरफ ये जो चोटी वाला बना होता है ना, इसको हमें नहीं कट करना है। और इसको अच्छे से पकड़ के इस तरीके से जैसे मैं काट रही हूँ, मतलब मेरे बोलने से ज़्यादा आप देखने पे देखिएगा इसको कैसे मैं कर रही हूँ। तो इसी तरीके से आपको ना लाइन बाई लाइन इसको बराबर से इसी तरीके से इक्वली काटना है। देखिए पूरा गोल में काट लेना है। उसके बाद इस, इसकी जो चोटी है ना उसको पकड़ के आप इस, इस तरीके से चाकू से कट कर दीजिए। इससे आप देखेंगे ना कि मतलब कि जो टाइम आपका प्याज काटने में ज़्यादा लग रहा है उसके हिसाब से ये फटाफट कट जाएगा और इस तरीके से आपके आँखों में भी ज़्यादा नहीं लगेगा। छोटी सी tips है लेकिन बहुत ही काम के। इस तरीके से जब आप प्याज काटेंगे ना तो आँखों में कम लगेगा और फटाफट आप एक प्याज ना मतलब कुछ ही सेकंड में आप काट लेंगे। जो हम अलग-अलग करके प्याज को काटते हैं और हमारी आँख भर जाती है, तो इस तरीके से आप काटेंगे ना तो हमारे आँखों में आंसू कम आएंगे, आपको प्याज काटने में दिक्कत नहीं होगी। अगर कोई प्याज काटने के लिए भी बोलेगा ना तो आप एकदम आराम से काट लेंगे। तो I hope आप लोग को ये tips पसंद आई हो तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिएगा और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए। तो चलिए बढ़ते हैं हम अगले tips की तरफ, जो है प्याज काटने के तरीके को ही लेकर। आज मैं वीडियो में कुछ प्याज के ही तरीके मैं बताने वाली हूँ काटने के लिए। तो देखिए, पहले हम प्याज को इस तरीके से छील लेंगे, ठीक है। छीलने के बाद देखिए एक और तरीका ये इस तरीके से, जब ऊपर का छिलका हम निकालते हैं ना तो उसको हमें अलग-अलग निकालना पड़ता है, जो जल्दी से निकलता नहीं है और नाखूनों में भी फंसता है। तो जो मौसमी आपने देखा होगा, मौसमी का जूस पीते हैं, जो मौसमी वाले होते हैं ना, इसी तरीके से मौसमी का छिलका निकालते हैं बहुत आसान तरीके से। इसका भी वीडियो मैंने ऑलरेडी चैनल पे डाला हुआ है, आप देखिएगा। तो इसी तरीके से ना हल्के हल्के हाथों से आप प्याज को भी छील सकते हैं। आप एक बार करके देखिएगा, आपको खुद पता चल जाएगा। बहुत आसानी से ये ना प्याज ना छिल जाता है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। एक स्मार्टली आप इस प्याज को बहुत आसानी से छील सकते हैं। तो एक तरीका आपने देख लिया, अब ये देख लीजिए इस तरीके से ना अगर आपको प्याज के स्लाइसेस काटने हैं और जो लोग बिगनर हैं वो फर्स्ट टाइम में बराबर नहीं काट पाते हैं, उन्हें दिक्कत होती है, तो इस तरीके से वो प्याज काटेंगे ना तो एक बराबर कटेगा। इस तरीके से आपको ले लेना है फोक और प्याज में कुछ इस तरीके से उसमें अंदर की तरफ धंसा दीजिए, ठीक है। उसके बाद चाकू लीजिए और फोक के बीचों बीच करके इस तरीके से काट के निकाल दीजिए। फिर आपको इतना निकल गया, फिर आपका बाकी जो प्याज बचा है उसमें भी आप फोक को डाल के और अच्छे से स्लाइसेस निकाल सकते हैं। बहुत ही आसानी से आपके ये स्लाइसेस निकल जाएंगे। और जो लोग ज़्यादा प्याज नहीं काटते हैं, जिनको नहीं आता है काटने, तो इस तरीके से बराबर बराबर हिस्से में इस स्लाइस को निकाल सकते हैं। तो I hope आप लोग को ये tips भी पसंद आई हो, तो जल्दी से एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अगले tips की तरफ। देखिए, हमें लेना है इस तरीके से प्याज। अब हमें ये काटने का मैं आपको अलग तरीका बताऊंगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमें प्याज को ले लेना है। तो पहले मैं इसको छील लेती हूँ। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपने इसको छीलने से पहले पानी में डाल दिया ना तो और भी आसानी से प्याज के छिलके हैं बहुत आसानी से निकल जाएंगे और आंखों में बिल्कुल नहीं लगेंगे। या आप इसे थोड़ी देर के लिए ना फ्रीजर में रख दीजिए, उससे भी ये ठंडे हो जाएंगे ना तो आपकी आंखों में नहीं लगेंगे। बाकी तो ये छीलने का तरीका आपने देख ही लिया, मैंने इसे कैसे छीला है, बहुत जल्दी छिल जाता है, वो तो बहुत आसानी से और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है, बहुत स्मार्टली आप इसको छील सकते हैं। देखिए, तो एक तरीका मैं आपको ये बता देती हूँ। अगर हमें सब्जियों में डालना है और हाथ से फिसलता है, कभी-कभी क्या होता है ना कि हाथ से फिसलने लगता है, चाकू से हम अच्छे से काट भी नहीं पाते हैं और आप उसको अच्छे से पूरे हाथ में नहीं पकड़ना चाहते हैं, हाथ से टच नहीं करना चाहते हैं, तो उस जगह पे आप इस फोक का यूज कर सकते हैं। वैसे तो मैंने प्याज को पकड़ ही लिया है, लेकिन आप फोक को भी पकड़ के इस तरीके से प्याज को स्लाइसेस में काट सकते हैं अपनी सब्जियों में डालने के लिए, ठीक है। एक तरीका ये हो गया और दूसरा तरीका ये है, हम इस तरीके से प्याज को काटते हैं, ठीक है। ये तरीका आपने देख लिया, ठीक है। कुछ इसी ज़्यादातर लोग इसी तरीके से काटते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना कि कोई ऐसी डिश हम बनाते हैं जिसमें हमें एकदम बारीक प्याज चाहिए होता है, एकदम लच्छे वाली प्याज, बारीक प्याज चाहिए होता है, उसे काटने में बहुत ही दिक्कत होती है। तो ये देखिए उनके लिए है, ये बहुत ही आसान सी tips है। आप ले लीजिए कोई भी छिलनी इस तरीके से और फटाफट आप प्याज को काट लीजिए। देखिए एकदम बारीक निकल रहा है। इस तरह का प्याज अक्सर बिरयानी वगैरह में डालने के काम आता है। जो जब भी बिरयानी का भी वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर डाला हुआ है, आप देखिएगा बहुत टेस्टी लगती है। इस तरीके से ना बिरयानी में अक्सर किसी चीज़ के ऊपर इस तरीके से ना बारीक बारीक प्याज काट के और भून के ऊपर से पड़ता है। तो इसी तरीके से आप अपने कोई भी डिश में अगर डालते हैं इस तरीके से और आपको काटने नहीं आता है तो इस तरीके से आप काट सकते हैं। बहुत ही आसान से टिप्स है फ्रेंड्स, लेकिन बहुत ही काम की है। बहुत ही आसानी से आप इस छीलनी से ना प्याज को आराम से काट लीजिए, छील लीजिए। छीलेंगे तो इस तरीके से आपको कुछ स्लाइसेस मिलेंगे जो आपके डिशेज में डालने के लिए बहुत ही सफिशियंट है, बहुत ही पतले पतले हैं, तो इससे आपकी आंखों में भी नहीं लगेगा। तो I hope आप लोग को ये टिप्स भी पसंद आई हो तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिए और लोगों को भी इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड। तो चलिए हम बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड इस तरह से बोतल तो हम सबके घर में आता ही है, ज़रूर से आता होगा। गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और कोल्ड ड्रिंक वगैरह हम अपने घर में लाते ही हैं और इसका बोतल निकलता है तो जिसे हम बेकार समझ के फेंक देते हैं, इसका क्या ही करें। लेकिन इसका बहुत सारा टिप्स ना यूट्यूब पे छाया हुआ है, आप देख सकते हैं। उसी में से कुछ टिप्स मैं आपको बताने वाली हूँ। यहाँ मैं बहुत ही कमाल के टिप्स आपको देने वाली हूँ। ये जो मैं चीज़ बना रही हूँ ना, ये बहुत ही आपके काम आने वाला है और जो बिगनर है ना उनके लिए तो बहुत ही काम आएगा, क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया टूल बनने वाला है, ठीक है। तो इस तरीके से बोतल को हमें लेना है, इसका रैपर मैंने निकाल दिया है, ठीक है। आप भी निकाल लीजिए, जब भी बनाए ना तो इस तरीके से रैपर को निकाल देना है, ठीक है। अब हमें इसे कट करना है। लेंथ आप देख सकते हैं, वीडियो देखने के बाद लेंथ आप अपने हिसाब से इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना आपको इसकी ज़रूरत हो, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने काट के निकाल लिया है। आप चाहे तो इसको डेकोरेट भी कर सकते हैं या आप टेप वगैरह चिपका सकते हैं, आपके हाथों में ना लगे, और या तो प्रेस गर्म करके इसको ऊपर एक बार चला देंगे ना तो ये खुरदुरा नहीं रहेगा, ठीक है। अब इसका कैप हम निकाल लेते हैं, ठीक है। हमें जो मैंने बोतल साइड में रखा है ना उसका भी यूज मैंने ऑलरेडी चैनल पर डाला हुआ है, आप जाकर ज़रूर से देखिएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, इस तरीके से झारा लेना है। फ्रेंड्स इस झारे का यूज हम कहाँ करते हैं, पूड़ी वगैरह तलने के लिए, पकौड़ियाँ तलने के लिए, ये बहुत मतलब कुछ भी तलने के लिए इसका हम यूज करते हैं। तो अक्सर क्या होता है कि तेल वगैरह में गर्मियों के सीज़न में हम जब तेल वगैरह का कुछ काम करते हैं तो हमें डर लगता है हमारे हाथों पे छींटे ना पड़ जाए, तो उस कंडीशन में आप इस टिप्स का यूज कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से बोतल काट लेना है, उसमें डाल दीजिए उसकी हैंडल, और इस तरीके से आप पूड़ियाँ जो भी तलना है बहुत आसानी से तल सकते हैं, बिल्कुल हाथ पे छींटे नहीं आएंगे आपके। फ्रेंड्स जो लोग मछलियाँ खाते हैं ना तो सबसे ज़्यादा छींटा ना मछली तलने में आता है। जब भी हम मछली तलते हैं तो बहुत छींटे आते हैं, हमारे हाथों पे पड़ जाते हैं, तो उस कंडीशन में आप इस टिप्स का यूज कर सकते हैं। इस तरीके से काट के रख दीजिए। मैंने पहले ही कहा इसकी लेंथ आप और बढ़ा सकते हैं, जैसे हाथों को उसमें डाल सकें। तो इस तरीके से आप अपने हाथों को जलने से बचा सकते हैं। फ्रेंड्स छोटी सी टिप्स है लेकिन बहुत ही काम की है फ्रेंड्स। और वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं, किस कंट्री से देख रहे हैं, मुझे प्लीज़ कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। और ये वीडियो आपको ज़रा से भी यूजफुल लगे ना तो और लोगों को इसे शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।